विंटर में बालकनी garden और छत पे धूप कम आती है, लेकिन फूलों वाले पौधे लगाना चाहते हैं। तो आज की video में फ्रेंड्स ऐसे ही फ्लावर्स प्लांट शेयर करूँगी, जो शेड लविंग प्लांट होते हैं। कम धूप में ओनली ब्राइट लाइट में मतलब उनको रोशनी की ज़रूरत होती है और भरपूर मात्रा में ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। तो video में शेयर करूँगी इन प्लांटों के नेम, केयर और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए बेल आइकन के साथ। तो लिस्ट पे जो सबसे पहले नंबर और शेड लविंग प्लांट है, इसे एंथोरियम कहते हैं। देखने में काफ़ी सुंदर और आर्टिफिशियल लुक देने वाला ये प्लांट होता है। इसे जब टच करते तभी हमें लगता है कि ये ओरिजिनल प्लांट है। इस प्लांट की लीव्स का जो शेप होता है वो हार्ट शेप में होता है, दिखने में काफ़ी सुंदर लगता है। और ये प्लांट नर्सरी में विंटर के टाइम ही हमें देखने को मिल जाता है। थोड़ी सी प्राइस हाई होती है इस प्लांट की, फोर टू फाइव हंड्रेड तक इनकी प्राइस हमें नर्सरी में मिल जाते हैं। और अगर छोटा पौधा आप लेंगे तो थ्री फिफ्टी का ये मिल जाता है। और इन दिनों इनके बहुत सारे कलर भी हमें नर्सरी में दिखने को मिल जाता है। और अगर इस प्लांट को आप अपने garden में ऐड कर रहे हैं तो सबसे पहली बात और सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि इस प्लांट को डायरेक्ट sunlight बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इनडायरेक्ट sunlight या कह सकते हैं ब्राइट लाइट इस प्लांट के लिए ज़रूरत होती है, मतलब इनको धूप की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है।
तो
धूप अगर कम आ रही है आपके garden में तो इस प्लांट को आप ज़रूर ऐड कीजिए। अब धूप के बिना भी आपका garden पूरा हरा भरा और फूलों से भरा हुआ रहेगा। नेक्स्ट जो शेड लविंग प्लांट है इसे पाइनसेटिया कहते हैं। मुझे ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत लगते हैं क्योंकि इनके नीचे की लीव्स का कलर ग्रीन और ऊपर की कलर देखिए रेड में होता है। रेड, येलो और बहुत सारे कलरों में ये प्लांट है आजकल नर्सरी में हमें दिखने को मिल जाता है। अगर आपके garden में बिल्कुल भी धूप नहीं आती है तो आप इस प्लांट को अपने garden में ऐड कीजिए। खिड़की के सामने अगर रोशनी आ रही है तो भी इस प्लांट को आप उस जगह रख सकते हैं। आपके बालकनी garden में भी बहुत कम धूप आती है तो भी इस प्लांट को आप ऐड कर सकते हैं। बहुत ही कम केयर में हमारे garden में सालों साल तक ये प्लांट चलता है। एक बात का ध्यान रखना होता है, प्लांट को पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है। ज़्यादा पानी देने से ये प्लांट ख़राब होना शुरू कर देता है। आगे जो ये प्लांट है फ्रेंड्स, इसे चाइनीज़ बल्सम कहते हैं। सुंदर एक परमानेंट और शेड लविंग प्लांट है। ज़्यादा धूप की इस प्लांट को बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपके garden में आधा घंटा या एक घंटे की भी sunlight आ रही है दिन में किसी भी टाइम, तो भी ये प्लांट उसी sunlight में बहुत ही ज़्यादा भर भर के आपको फूल देगा। और देखिए इनके कितने सारे कलर मिल जाते हैं इन दिनों हमें नर्सरी में। और इस प्लांट की ज़्यादा प्राइस नहीं होती है, हमें थर्टी टू फोर्टी रुपीज़ के नर्सरी में मिल जाते हैं। हैंगिंग बास्केट में छोटे से पॉट में, बड़े से पॉट में, किसी भी साइज़ के पॉट में इस प्लांट को आप लगा सकते हैं।
और सबसे अच्छी बात है कि ये एक परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है। पूरे साल भर इनमें फ्लावर आपको दिखने को मिल जाता है, लेकिन विंटर में इस टाइम इनमें बहुत ज़्यादा फ्लावर्स दिखने को होते हैं। और ये प्लांट विंटर में कटिंग से बहुत आराम से ग्रो हो जाता है। उसके ऊपर भी मैंने वीडियो शेयर कर रखा है। तो अगर आपको फुल डिटेल चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में इसका लिंक शेयर कर दूँगी, तो आप देख सकते हैं। और देखिए मेरे गार्डन में कितनी अधिक मात्रा में इनमें फ्लावरिंग हो रही है और मुझे ये प्लांट बहुत पसंद है। नेक्स्ट जो ये आपके सामने शेड लविंग प्लांट हैं, इसे इम्पेशन कहते हैं। इनके फ्लावर्स देखिए कितने खूबसूरत और कई सारे कलरों में हमें नर्सरी में इन दिनों दिखने को मिल जाता है। अगर आप इम्पेशन को अपने गार्डन में लेके आ रहे हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसे इस प्लांट को पानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है, मतलब इनकी सॉइल नमी होनी चाहिए, लेकिन ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं। सेकंड कि इस प्लांट को ज़्यादा धूप की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। ब्राइट लाइट या हल्की सी मॉर्निंग की या दिन में किसी भी टाइम की धूप मिल रही है तो भी ये प्लांट बहुत ही अधिक मात्रा में फ्लावरिंग करेगी। थर्ड जो चीज़ है फ्रेंड्स, इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। ज़्यादा फर्टिलाइज़र देने से भी ये प्लांट ख़राब हो जाता है। तो महीने में या आप दो महीने बाद इनमें किसी भी लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। आगे जो ये प्लांट है इसे क्लैंचो कहते हैं। काफ़ी सुंदर और परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है। इनकी दो वैरायटी होती है, एक देसी और एक हाइब्रिड। आपके सामने ये जो प्लांट्स हैं ये हाइब्रिड हैं, जिनकी डबल पैटर्न्स होते हैं और सिंगल पैटर्न्स के इन्हीं में फ्लावर्स होते हैं, वो देसी वैरायटी होती है। कटिंग से इस प्लांट को लगाना इस टाइम बहुत ही इजी होता है। पानी में या सॉइल में किसी भी आ, तरह से आप इस प्लांट को अपने गार्डन में कटिंग के थ्रू फ्री में ऐड कर सकते हैं। तो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो शेयर किया है कि कटिंग से हम इस प्लांट को कैसे ग्रो करें, तो आप देख सकते हैं। आगे जो ये प्लांट है इसे जरबेरा कहते हैं। काफ़ी सुंदर और मुझे ये प्लांट बहुत ही पसंद है फ्रेंड्स। कई कई दिनों तक इनके फ्लावर्स है ऐसे ही खिले रहते हैं और धूप की बिल्कुल भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। बहुत ही कम धूप में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करती है ये प्लांट। इस प्लांट के लिए ज़्यादा बड़े पॉट की भी ज़रूरत नहीं होती है। आप हैंगिंग बास्केट में भी इस प्लांट को लगा सकते हैं और कम धूप में अधिक फ्लावर देने के लिए ये प्लांट बहुत ही अच्छा है। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। और ये एक परमानेंट फ्लावर प्लांट होते हैं। पूरे साल भर ये प्लांट एक या दो फ्लावरिंग करता रहता है, लेकिन विंटर में इनमें ज़्यादा फ्लावर दिखने को मिल जाता है।
आगे जो ये प्लांट है, इसे बिगोनिया कहते हैं। बिगोनिया के भी बहुत सारे कलर हमें इन दिनों नर्सरी में दिखने को मिल जाता है। ये एक परमानेंट फ्लावर प्लांट है और मेरे गार्डन में पूरे साल भर ये प्लांट फ्लावरिंग करता है और कटिंग के थ्रू हम इस प्लांट को इस टाइम बहुत ही आराम से ग्रो कर सकते हैं। कटिंग से कैसे हम ग्रो करें उसके ऊपर मैंने वीडियो शेयर कर रखा है और रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है फ्रेंड्स। अगर आपके पास कोई मदर प्लांट है तो इस टाइम आप उस प्लांट की कटिंग से ढेरों सारे इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं और आराम से ये प्लांट ग्रो भी हो जाता है, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है। तो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। आगे जो प्लांट है फ्रेंड्स, इसे जेरेनियम कहते हैं। जेरेनियम को भी ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। काफ़ी सारे कलरों में आपको इन दिनों नर्सरी में ये प्लांट दिखने को मिल जाता है। ये एक परमानेंट फ्लावर प्लांट है। हाँ, विंटर में इनमें बहुत अधिक फ्लावर दिखने को मिल जाता है और अप्रैल तक इनमें फ्लावर हो जाते हैं। उसके बाद रेनी सीजन में ये डोरमेंसी टाइम में रहती है। फ्लावर तो नहीं होते लेकिन ये प्लांट वैसे ही रहता है, एवरग्रीन रहते हैं और हिल स्टेशन के लिए ये परमानेंट फ्लावर प्लांट है। और कटिंग के थ्रू आप इस प्लांट को आराम से इस टाइम अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी इनका रिजल्ट भी हमें दिखने को मिल जाता है। इस प्लांट की दो वैरायटी आती है, एक टॉल और एक ड्रॉप वैरायटी आती है। उसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और जो टॉल वैरायटी आती है फ्रेंड्स, उसे थोड़े से बड़े पॉट में लगाने की ज़रूरत होती है। कम धूप में अपने गार्डन में अगर फ्लावर चाहते हैं तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। नेक्स्ट जो ये प्लांट है, इसे वाइट वेलवेट फ्लावर प्लांट है। सेकुलेंट फैमिली से ये प्लांट बिलोंग करता है और इनमें फ्लावर इन दिनों बहुत अच्छा दिखने को मिल जाता है। मतलब रोज़ के मेरे इस प्लांट में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है और मेरे टेरेस गार्डन में ये कटिंग से मैंने इस प्लांट को वन वीक पहले ही ग्रो किया है और मेरे फ्रेंड गार्डन में इनका पूरा एक हैंगिंग बास्केट भरा हुआ है और फ्लावर इनमें रोज़ का देखने को मिल जाता है और कम धूप में बहुत अधिक अगर फ्लावर चाहते हैं तो इस प्लांट को कटिंग के थ्रू अभी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए और ढेरों सारे फ्लावर पा सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है, इनकी लीव्स आप देखिए, उसके ऊपर जैसे लगता है कि मकड़ी का जाला हो या पर्पल हार्ट जो प्लांट होता है उसी की तरह दिखता है ये प्लांट। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ शेड लविंग प्लांट। अगर आपके गार्डन में बिल्कुल भी धूप नहीं आती है या हल्की सी मॉर्निंग की या किसी भी टाइम की धूप आती है तो आप इन प्लांटों को आराम से अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और ढेरों सारे फ्लावर पा सकते हैं। और ये परमानेंट फ्लावर प्लांट्स भी होते हैं और इनकी कटिंग अगर आप इस टाइम करेंगे तो आपको वन वीक में भी रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिल जाएगा।
तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए बेल आइकन के साथ। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.